Hello students, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel HP exam में। आज की इस वीडियो में स्टूडेंट्स हम बात करेंगे har ghar pathshala के बारे में। जैसे कि स्टूडेंट्स सब सभी जानते हैं, har ghar pathshala में 7 सितंबर से 9 से लेके ninth to twelfth online exam होने जा रहे हैं और इस एग्ज़ाम का शेड्यूल मैं अपनी पिछली वीडियो में अपलोड कर चुका हूं। आप बहुत से स्टूडेंट्स ने उस वीडियो को देखा है, बहुत से कमेंट कर रखे हैं और कमेंट में बहुत से बच्चों ने मुझसे पूछा था कि इस एग्ज़ाम का syllabus क्या रहेगा। तो जो अब तक की हमारे पास इंफॉर्मेशन थी वो ये थी कि जो अप टू ट्वेंटी एट्थ अगस्त, अट्ठाईस अगस्त तक जितना भी syllabus हुआ होगा वो उस एग्ज़ाम में आएगा। लेकिन अब हमारे पास एक प्रॉपर syllabus भेजा गया है ऑफिशियल्स द्वारा और वो syllabus मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं ताकि आपको आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में हेल्प मिल सके। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें। चैनल को आपने अगर अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE ज़रूर करें बच्चों, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन जो होती है हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। एक मोटिवेशन इससे मिलती है, जैसे हम आपको मोटिवेट कर रहे हैं एग्ज़ाम्स के लिए, वैसे ही आपकी सब्सक्रिप्शन हमें मोटिवेट करती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज कि इस एग्ज़ाम का syllabus क्या रहेगा। तो सबसे पहले नाइन्थ की क्लास की बात कर रहे हैं हम। इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास की बात करेंगे। सबसे पहले इंग्लिश सेक्शन, हम इंग्लिश को एग्ज़ाम जो होगा, पेपर होगा इंग्लिश सब्जेक्ट का, वो इंग्लिश सब्जेक्ट में देखिए जो ग्रामर रहेगा उसके सेंटेंसेस, पार्ट ऑफ स्पीच ये आएंगे। राइटिंग में type letter, type of letter, formal letter, informal, article, modals और gram, modal, preposition, sentence, connector, tenses, ये इसका syllabus रहेगा अभी तक थोड़ा सा। नेक्स्ट उसके बाद रहेगा जो आपका बिहाइव है, बुक है, उसमें the fun they had one they had, वो द फन दे हैड में से the road not road not taken, उसके बाद द साउंड ऑफ म्यूजिक ये syllabus में आएगा। विंड आएगा, विंड में से आएगा, विंड की एक्सरसाइज आएगी। उसका द लिटिल गर्ल ये आएगा, road the rain on the roof, ये यहाँ से syllabus, ये syllabus में इंक्लूड किया गया है। ए ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड ये syllabus में इंक्लूडेड है। उसके बाद अगर आप बात करें <clears throat> राइटिंग कंप्रहेंशन, ग्रामर में वाइसेस syllabus में है। उसका लॉस्ट चाइल्ड, द लॉस्ट चाइल्ड ये syllabus में रहेगा। एडवेंचर ऑफ टोटो syllabus में रहेगा। उसके बाद preposition Iswaran the story teller syllabus में रहेगा। वाइसेस आएंगे, in the kingdom of fools ये syllabus में रहेगा। नरेशंस को चेंज करना है यह syllabus में आएगा। उसके बाद एक और लास्ट में जो है वो एक syllabus में रहेगा the snake and the mirror.
बच्चों, अगर आपको एक मैं एडवाइस देना चाहता हूँ, अगर आपके पास ऐसे मोबाइल हैं जो स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट खींच लें ताकि आप उसका आसानी से बाद में देख सकें। अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं खींच सकते हैं आपके मोबाइल तो आप इस वीडियो को रोकें और इसको syllabus को नोट डाउन कर लें। उसके बाद टेंथ का है, टेंथ को हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट है नाइन्थ का मैथ। नाइन्थ के मैथ को अगर हम देखें तो नंबर सिस्टम आएगा। यहाँ से नंबर सिस्टम में एक्सरसाइजेज रखी इंक्लूड बता रखी हैं कि एक्सरसाइजेज कौन सी हैं, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6। उसके बाद पॉलिनोमियल्स में 2.1, 2.2, 2.3, 2.4 और 2.5। उसके बाद बहुपद में 2.5 और उसके बाद 3.1, 3.2 ये syllabus में इंक्लूडेड है। उसके बाद प्रश्नावली 4.1, 4.2, 3, 4 ये syllabus में इंक्लूडेड है। फाइव प्रश्नावली 5.1 भी syllabus में है, 5.2 का प्रश्न नंबर भी दे रखे हैं। देखिए यहाँ पर ये आपसे पर्टिकुलर है, उसी को आपने समझना है। अध्याय पाँच का सारांश, उसके बाद रेखाएं और कोण में प्रश्नावली छः पॉइंट एक, दो और तीन। उसके बाद अगर हम मूव करें आगे को तो प्रश्नावली सात पॉइंट एक, दो, तीन, चार, ये सारी प्रश्नावली आठ पॉइंट एक, दो और दो, और प्रश्न संख्या भी इंक्लूड बताइए पर्टिकुलरली। प्रश्नावली नौ दशमलव दो और तीन, एक दशमलव नौ दशमलव एक भी साथ में। उसके बाद वृत्त में आपने प्रश्नावली दस दशमलव एक, दस दशमलव दो, दशमलव तीन, चार और पाँच, इसके कोई जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये आपने देखने हैं। आगे प्रश्नावली ग्यारह पॉइंट एक, ग्यारह पॉइंट दो, प्रश्नावली बारह दशमलव एक, प्रश्नावली बारह पॉइंट दो के प्रश्न संख्या भी दे रखी है। अब हम चलते हैं नाइन्थ के अगले सब्जेक्ट की ओर, और अगला सब्जेक्ट है नाइन्थ की साइंस। नाइन्थ की साइंस में हमारे आसपास के पदार्थ ये एक syllabus में रहेगा। इसके आगे आपको पर्टिकुलर दी भी रखा है कौन कौन से टॉपिक आएंगे, तो आपको मैंने पहले कहा कि इसका आप वीडियो का स्क्रीनशॉट खींच लें, चाहे चाहे आप इसका रोक के इसको नोट्स बना लें। उसके बाद हमारे क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, इस चैप्टर में से आपको syllabus देखिए यहाँ पर बता रखा है कि कौन कौन से क्वेश्चंस आएंगे। परमाणु अणु, यहाँ पर से यहाँ पर देखिए परमाणु क्या होता है, अणु क्या होता है, रासायनिक सूत्र लिखना, ये सारे टॉपिक syllabus में है। उसके बाद परमाणु की संरचना, ये syllabus है, इसको आपने याद करना है। हम बीमार क्यों होते हैं, जीवन की मौलिक इकाई, ऊतक, इनके पर्टिकुलरली यहाँ पर सारा डिस्कस कर रखा है कि कौन कौन से टॉपिक एग्जाम्स में आएंगे, तो आपने यही पर्टिकुलर टॉपिक याद करने हैं। नेक्स्ट आता है जीवों में विविधता, जीवों में विविधता में भी देखिए पर्टिकुलरली जो टॉपिक में दे रखे हैं वही हमने याद करने हैं जो यहाँ पर syllabus में है। उसके बाद प्राकृतिक संपदा, प्राकृतिक संपदा में पर्टिकुलर जो यहाँ पर टॉपिक दिए हैं वही हमने याद करने हैं। ग्रीन हाउस प्रभाव, वायु वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण इत्यादि जो चीज़ें यहाँ दे रखी हैं। उसके बाद आता है खाद्य संसाधनों में सुधार, खाद्य संसाधनों में सुधार, ग्रामर ये इंग्लिश का गया है। उसके बाद खाद्य संसाधनों में सुधार ही आगे दोबारा है, इसको आपने दे, देखना है। गति में, गति का वर्णन, वेग मापन की दर और ये सारा कुछ, ये सारा syllabus में रहेगा। नेक्स्ट उसके बाद आता है अगला सब्जेक्ट। ये देखिए यहाँ से ये सारा कुछ, ये सारा नाइन्थ और टेंथ का कंबाइंड है, नाइन्थ और टेंथ के लिए कंबाइंड है syllabus यहाँ पर, तो इसको हमने ऐसे ही देख लेना है। इसको आप थोड़ी देर के लिए रोक लें वीडियो को और वहाँ से नोट डाउन कर लें। वैसे टेंथ का है तो इस वीडियो को मैं कंबाइंड टेंथ और नाइन्थ दोनों के लिए बना दूंगा। तो नाइन्थ और टेंथ वाले जो हैं इसको रोक के वीडियो को यहाँ से नोट डाउन कर लें या इसका स्क्रीनशॉट खींच लें। नेक्स्ट यहाँ से आगे ये आता है syllabus में। उसके बाद ninth S S T, ninth S S T में देखिए फीचर यहाँ पर फिजिकल फीचर ऑफ इंडिया, यहाँ पर ये syllabus है। ड्रेनेज, नेचुरल वेजिटेशन ये है syllabus में। नागरिक शास्त्र के लोकतंत्र वाला या फिर साइज एंड लोकेशन इंडिया की पॉपुलेशन, ये syllabus दे रखा है, चैप्टर नंबर भी दे रखे हैं साथ में। ये निर्धनता एक चुनौती संसाधन के रूप में लोग, ये सारा syllabus में है और इसका या पर्टिकुलरली क्वेश्चन भी दे रखे हैं, तो आपने ये क्वेश्चन याद करने हैं। उसके बाद इतिहास के नागरिक शास्त्र में यहाँ पर देखिए संविधान का निर्माण, संविधान क्या है, अर्थशास्त्र में क्लाइमेट पार्ट वन क्लाइमेट का चैप्टर है क्लाइमेट, नागरिक शास्त्र का चुनावी राजनीति, यहाँ से ये syllabus, ये पर्टिकुलर चैप्टर जो है ये है पर्टिकुलर टॉपिक्स। उसके बाद इतिहास, नागरिक शास्त्र ये पर्टिकुलर रहेगा, लोकतांत्रिक अधिकार या ये। उसके बाद टेंथ का एसएसटी भी साथ में देख लेते हैं। टेंथ का एसएसटी का syllabus देखिए, टेंथ एसएसटी चैप्टर नंबर यहाँ पर पहला, दूसरा ये है और ये इसके टॉपिक्स दिख दे रखे हैं। उसके बाद जियोग्राफी में अर्थशास्त्र विकास ये चैप्टर दे रखे हैं और इसका पर्टिकुलर टॉपिक भी दे रखे हैं। नेक्स्ट इसके बाद आता है यहाँ से ये देखिए ये syllabus है नागरिक शास्त्र इतिहास का, और ये इसके आगे सारे ही क्या हैं पर्टिकुलर टॉपिक हैं जो आपने याद करने हैं। तो इसको आप स्क्रीनशॉट खींच लें, चाहे इसको आप रोक के इनको नोट डाउन कर लें। नेक्स्ट उसके बाद आता है आपके पास वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था, तो ये भी syllabus में है। यहाँ से ये पर्टिकुलर syllabus है, इसको आपने याद करना है। नेक्स्ट नाइन्थ की हिंदी, नाइन्थ की हिंदी चैप्टर नेम आपको पर्टिकुलर दे रखे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर्टिकुलर टॉपिक दे रखे हैं जो आपने स्टडी कर रखे हैं। उसके बाद दो बैलों की कथा, भाषा का परिचय, ये चीज़ें जो हैं आपने पहले पढ़ चुके हैं, इनको आपने याद कर कर करना है। व्याकरण परिचय में अगर हम बात करें तो जो ये व्याकरण वाला पोर्शन है, यहाँ से देखिए ये सारा ये आपने याद करना है। उसके बाद अब टेंथ की हिंदी, टेंथ की हिंदी में देखिए ये पर्टिकुलर चैप्टर नेम है और ये इसके पर्टिकुलर टॉपिक हैं जो आपने याद करने हैं। नेक्स्ट उसके बाद ये रह गया आगे ये वाला नेताजी का चश्मा, पद और वाक्य विचार, ये इसके पर्टिकुलर चैप्टर के टॉपिक हैं ये वाले, तो इनको आपने याद करना है। नेक्स्ट उसके बाद नाइन्थ की कंप्यूटर साइंस, चैप्टर नेम इस साइड है आपको दिए हुए, देखिए ये वाले चैप्टर नेम है और ये साइड इस साइड के इनके पर्टिकुलर टॉपिक जो हमने कवर करी हैं वीडियोस के थ्रू, ये तो उनको आपने याद करना है। उसके बाद आगे मूव करते हैं टेंथ की कंप्यूटर साइंस, ये टॉपिक, ये चैप्टर, तो इनको आपने याद करना है। अब बच गए कुछ सब्जेक्ट जो टेंथ के हैं वो। सबसे पहले टेंथ की इंग्लिश, और टेंथ की इंग्लिश में देखिए चैप्टर नेम आपको दे रखा है, ग्रामर में आर्टिकल्स, ये चीज़ें, राइटिंग में article, type of letter, formal letter, ये सारे कुछ हैं। डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच हैं, वर्ब है, पार्ट ऑफ स्पीच है, ये आपने याद करने हैं। पोइम है डस्ट ऑफ स्नो, बीच बीच में कहीं चीज़ें मैं बोल नहीं रहा हूँ, लेकिन आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रही हैं तो आप उनको नोट डाउन कर लेना है या फिर इसका स्क्रीनशॉट खींच लेना है। टेंसेज हैं, टेंसेज का पार्ट वन, पार्ट टू, ये पोइम है डस्ट ऑफ स्नो, यहाँ से लेसन लेटर टू गॉड, उसके बाद fire the eye and ice summary and difficult words, Nelson Mandela वाला chapter, tiger in the zoo, comprehension, ये सारी चीज़ें syllabus में इंक्लूडेड हैं। उसके बाद लेसन थर्ड है, लेसन थर्ड का ही आगे पार्ट है हिज फर्स्ट फ्लाइट, यहाँ से बैक ब्लैक एरोप्लेन, यहाँ से ये नोटिस राइटिंग, ये आपका syllabus में है। पोइम है how to tell wild animals, यहाँ से इसका अपने नोट डाउन कर लेना है। द बॉल पोइम ये syllabus में है। ग्रामर में part of speech from the diary of Anne and Frank, part of speech Amanda, composition writing, triumph of surgery, ये सारा syllabus में इंक्लूडेड है। नेक्स्ट है इसका अब टेंथ का मैथ। टेंथ के मैथ का अगर हम बात करें तो देखिए वास्तविक संख्याएं यहाँ से syllabus में है, बहुपद syllabus में है, प्रश्नावलियाँ साथ में रखी हैं एक पॉइंट दो, एक पॉइंट तीन, एक पॉइंट चार, उसके बाद प्रश्नावली दो दशमलव एक, दो और तीन, उसके बाद तीन दशमलव एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये प्रश्नावली हैं दो चरण वाले रैखिक समीकरण। उसके बाद आगे द्विघात समीकरण में अगर हम जाएं, द्विघात समीकरण में प्रश्नावली चार पॉइंट एक, दो, तीन, चार, समान समानांतर श्रेणी में पाँच पॉइंट एक, दो, तीन और समानांतर चतुर्भुज में छः पॉइंट एक, दो प्रश्नावली syllabus में इंक्लूडेड किए हैं। नेक्स्ट है इसके बाद त्रिभुज का ही आगे syllabus है। त्रिभुज में प्रश्नावली एक पॉइंट छः पॉइंट एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, निर्देशांक ज्यामिति में प्रश्नावली सात पॉइंट एक, दो, तीन, उसका त्रिकोणमिति आती है। त्रिकोणमिति में प्रश्नावली आठ पॉइंट एक, दो और चार, तीन, चार। उसके बाद नाइन्थ टेंथ का आता है साइंस का syllabus. टेंथ के साइंस के syllabus में देखिए यहाँ पर चैप्टर में अनुवांशिकता और जैव विकास है। इसके आगे क्वेश्चन टॉपिक भी दे रखे हैं कौन कौन से हैं। जैव प्रक्रम है, इसके आगे टॉपिक दे रखे हैं कौन कौन से हैं, ये आपने याद करने हैं। उसका रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, यहाँ पर आपको syllabus ये देखिए, ये देखिए चैप्टर दे रखा है और ये इसके टॉपिक दे रखे हैं, ये आपने याद करने हैं। विस्थापन अभिक्रिया, उपचयनी वगैरह, ये, ये उसका अम्ल क्षार और लवण, ये चैप्टर है, ये इसके टॉपिक्स दे रखे हैं। नेक्स्ट है इसके बाद चैप्टर मानव नेत्र और रंग बिरंगा संसार, ये और इसका टॉपिक्स, विभिन्न टॉपिक आपके सामने हैं यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर, इनको आप नोट डाउन कर लें। प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, गंगा प्रदूषण, वन्य जीव, ये वाले सारे टॉपिक हैं syllabus में, इनको आपने नोट डाउन कर लेना है और इनको याद भी करना है। नेक्स्ट जीव जनन कैसे करते हैं, ये syllabus है सारा। इसमें अलैंगिक जन, पुष्पों में लैंगिक जन, मानव में लैंगिक जन, जन जनन स्वास्थ्य। उसके बाद कार्बन और इट्स कंपाउंड, इसके बहुत से वीडियो आपको भेजे गए थे और इसके ये जो विभिन्न टॉपिक्स में इन वीडियो में डिस्कस हुए ये वाले थे, इनको आपने याद करना है। नेक्स्ट इसके बाद है तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। तत्वों का आवर्त वर्गीकरण में इसका पार्ट वन है न्यूलैंड का सिद्धांत, डॉबरनियर का, मेंडलीव के आवर्त सारणी। तो ये चीज़ें सारी हैं जो आपको syllabus में दी गई हैं, जो आपको एग्जाम्स में भी आएंगी। यहाँ से उसके बाद ये वाला, इसके बाद ऊर्जा के विभिन्न स्रोत, और यहाँ से ये syllabus में इंक्लूडेड है। तो ये तो था स्टूडेंट्स नाइन्थ और टेंथ के बारे में। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्लस वन प्लस टू के बारे में। तो लास्ट में एक फिर से आपको रिक्वेस्ट रहेगी, इसे आप लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इससे वीडियो से हेल्प मिल जाए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो इसे SCRIBE भी ज़रूर करें ताकि आ, हमें कुछ मोटिवेशन हमें भी मिले। जिस तरह हम आपको मोटिवेट कर रहे हैं एग्जाम्स के लिए, तो हम भी मोटिवेट हों और नए नए वीडियो बनाने के लिए। तो SCRIBE जाते जाते ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी में। Till then keep watching hpexam.